हेलो दोस्तों, स्टार्ट करते हैं आज की क्लास। जैसा कि आपने इससे पहले की क्लासेस देख ली होगी, तो आज का ये टॉपिक है, आप लोग स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, adhigam के सिद्धांत एवं उनका व्यवहारिक प्रयोग। तो आप लोग चाहे सीटेट का एग्जाम देंगे या यूपी टेट का एग्जाम देंगे या अदर किसी भी स्टेट से हो, आप कोई अदर स्टेट का कोई टेट का एग्जाम होने जा रहा है, तो सभी में जो ये है सिलेबस लगभग सेम है। तो मैं बताते भी चलूँगी जो जो है टेट एग्जाम में पूछा जाता है, जो सीटेट में पूछा जाता है, जो आपका जो कोई भर्ती आ रही है, जैसे मान लीजिए यूपी में सुपर टेट आता है तो उसमें किस तरह से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, सब कुछ बताते चलूँगी। तो बने रहिएगा आप लोग वीडियो के लास्ट तक बिना स्किप कर। दोस्तों नए हो चैनल पर सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, ताकि प्रॉपर जो है आपकी सीटेट की क्लासेज जो हैं अपडेट है उससे रिलेटेड, किसी शिक्षक भर्ती से रिलेटेड कोई अपडेट है तो आप तक टाइम पर पहुंचती रहे। तो स्टार्ट करते हैं आज का क्लास। इससे पहले दोस्तों आपसे रिक्वेस्ट है, इसे जो है आप लोग जितना हो सके शेयर करिएगा। यहाँ पे देख पा रहे होंगे प्रसिद्ध परिभाषाएं, IA gets का क्या कहना है, यहाँ पे देख पा रहे होंगे अनुभव एवं प्रशिक्षण द्वारा व्यवहार में परिवर्तन adhigam है, इनका कहना है। दोस्तों इस तरह की जो परिभाषाएं हैं या कथन है ना, ये आपके यूपी टेट या फिर जो आपके स्टेट टेट का कोई भी एग्जाम है, चाहे किसी भी स्टेट से आप होंगे, तो ये उसमें पूछा जाता है। सी टेट में आपको ये इस तरह का परिभाषाएं जो है नहीं देखने को मिलेगा, इसलिए मैं आपको बता रही हूँ कि सी टेट में आपको कहाँ पे, अभी मैं बताऊंगी आगे जहाँ पे सी टेट में कहाँ से पूछेगा, सुपर टेट में कहाँ से पूछ सकता है यूपी, क्योंकि हम लोग सब कुछ लेके चल रहे हैं और यहाँ पे आपको सब कुछ हेल्प करेगा, चाहे आप सी टेट देने जाएँ या यूपी टेट देने जाएँ या फिर जो सुपर टेट होता है उसको देने जाएँ। यहाँ पे अगला जो देख पा रहे होंगे BF Skinner का कहना है adhigam व्यवहार में सतत अनुकूलन की प्रक्रिया है। ये किसका कहना है? BF Skinner का कहना है। ये क्या है ना कि आपसे जो है परिभाषा दे देगा ये पूरा और पूछेगा कि ये किसने कहा है, ऑप्शन में दे देगा कि IA gets ने या फिर BF Skinner ने, वुडवर्थ ने, क्रो एम क्रो ने। तो आपको पता रहेगा adhigam व्यवहार में सतत अनुकूलन की प्रक्रिया ये किसने कहा, तो BF Skinner ने कहा, तो आप जो इस पर टिक कर देंगे। ये जो है आपके टेट के एग्जाम में पूछा जाता है। दूसरा वुडवर्थ का आप देख पा रहे होंगे, इनका कथन है adhigam एक क्रिया है जो बाद की क्रिया पर अपेक्षाकृत अस्थायी प्रभाव डालती है। किसका कहना है? वुडवर्थ का। अगला यहाँ पे दोस्तों देख पा रहे होंगे क्रो एवं क्रो का कहना है आदतों, ज्ञान एवं अभिवृत्तियों का अर्जन adhigam है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये पूछा भी गया है कई बार और जो आपने ऊपर देखा होगा। गिलफोर्ड का कहना है व्यवहार द्वारा व्यवहार में लाया गया कोई भी परिवर्तन adhigam है। ये किसका है? गिलफोर्ड का है। यहाँ पे EA पील का कहना है वातावरण में परिवर्तन के फलस्वरूप व्यक्ति के व्यवहार में आया परिवर्तन ही adhigam है। ये किसका कहना है? EA पील का। अब adhigam की क्या विशेषताएं इसके बारे में हम लोग जानेंगे। यहाँ पे दोस्तों आपका सीटेट जो है यहाँ से पूरा बनेगा, तो यहाँ पे आप लोग देख पा रहे होंगे adhigam आजीवन चलने वाली प्रक्रिया है, adhigam सार्वभौमिक प्रक्रिया है। इसका एक एक पॉइंट आप लोग नोट करिएगा। दोस्तों adhigam की जो विशेषताएं ये सीटेट के लिए बहुत एक एक पॉइंट इंपॉर्टेंट है। adhigam आजीवन चलने वाली प्रक्रिया है, adhigam सार्वभौमिक प्रक्रिया है, adhigam व्यवहार में वांछनीय एवं अस्थायी परिवर्तन है। इस तरह से आपका जो है इसमें से विशेषताओं में से तीन दे देगा और एक कोई अदर दे देगा, तो आप लोग जाने रहेंगे तो इसको आसानी से कर लेंगे। adhigam औपचारिक या अनौपचारिक जो है दोनों हो सकता है। adhigam एक बहुआयामी प्रक्रिया है। adhigam अनुभव एवं अभ्यास द्वारा बेहतर किया जाता है।
अगला जो पॉइंट है, अधिगम एक सामाजिक प्रक्रिया है। अधिगम का स्थानांतरण हो सकता है, बिल्कुल। अधिगम समायोजन है, जैसा कि समायोजन समावेशन आपने पढ़ा होगा, और इससे पहले के क्लास में मैंने आप सभी को समायोजन क्या होता है, समावेशन क्या होता है और केंद्रीकरण क्या होता है, ये सारे जो है वर्ड हैं, इसके बारे में मैंने डिटेल आपको बता दिया है। तो जिन लोगों ने उस क्लास को इससे पहले की क्लास नहीं देखा है, आप लोग ज़रूर देखिएगा। अधिगम लक्ष्योन्मुखी प्रक्रिया है, अधिगम रट्टा मारने से अलग है, ठीक है। अगला देखते हैं यहाँ पे, अधिगम एक चेतन एवं मानसिक प्रक्रिया है। अधिगम का स्वरूप सक्रिय एवं अधिगमकर्ता केंद्रित है। अधिगम एवं शिक्षण साथ साथ चलते हैं। अगला जो है दोस्तों, अधिगम के प्रकार आप लोग देख पा रहे होंगे। डेविड आसुबेल ने जो है चार प्रकार बताए हैं किसके, अधिगम के। पहला है रटंत अधिगम, सेकंड है अभिग्रहण अधिगम, थर्ड है सार्थक अधिगम, फोर्थ है अन्वेषण अधिगम। अब रटंत अधिगम क्या होता है, जैसे रट्टा मारना, जैसे हम किसी हम ही को ले लीजिए, जैसे हम कोई चीज़ पढ़ रहे हैं तो उसको क्या है, हम समझ नहीं रहे हैं, उसको रट्टा मार के पढ़ रहे हैं, याद कर रहे हैं, तो ये होता है रटंत अधिगम। जैसे बच्चा जो है आप कुछ उसको काम दे रहे हैं, कुछ याद करने को दे रहे हैं, तो वो समझने के बजाय उस चीज़ को रट रहा है, तो ये होता है रटंत अधिगम। दूसरा अभिग्रहण अधिगम में होता है सुनकर या देखकर ग्रहण कर लेना। जैसे बच्चा वही चीज़ जो है, कुछ बच्चे होंगे जो है रट कर याद करेंगे, कुछ बच्चे बस देख के उसको सुन करके समझ करके उस चीज़ को जो है ग्रहण कर सकते हैं, समझ सकते हैं, तो ये अभिग्रहण में आएगा। अगला है सार्थक अधिगम क्या होता है, जीवन से जोड़कर सीखना। जैसे हम बच्चों को कुछ बता रहे हैं, जैसे उनके आसपास वातावरण की चीज़ों से उस चीज़ को रिलेट करके जब बताते हैं तो बच्चा उस चीज़ को तेज़ी से समझ पाता है, तो ये होता है सार्थक अधिगम। अगला है दोस्तों अन्वेषण अधिगम, प्रयोग द्वारा, क्रिया द्वारा, खोजबीन द्वारा सीखना। जैसे बच्चे को हम कोई एक्टिविटी करवा रहे हैं या फिर कुछ दे दे रहे हैं कि बच्चा इसमें से खोजे या अपने आसपास चीज़ें, क्षेत्र भ्रमण पे जाना, ये सारी चीज़ें जो बच्चा खुद से करके सीखता है, खुद ढूंढता है, उस चीज़ का सॉल्यूशन खुद निकालता है, तो ये होता है अन्वेषण अधिगम। तो ये चीज़ें आपको समझ में आ गई होंगी दोस्तों। ये सीटेट में बहुत पूछा जाता है आपका रटंत अभिग्रहण, सार्थक अधिगम, तो इसको आप चारों को ध्यान में रखिएगा। अगला जो है अधिगम का स्थानांतरण, इसके बारे में जानेंगे। एक जगह सीखे गए अधिगम का दूसरी जगह प्रयोग करना या दूसरे अधिगम में सहायक होना ही अधिगम का स्थानांतरण कहलाता है। सबसे पहले ये आपको जानना जरूरी है, क्योंकि ये वर्ड जो है आपके एग्जाम जो क्वेश्चन आते हैं ना उसमें आपको देखने को मिलेगा। तो adhigam sthanantaran क्या होता है, रटंत अधिगम क्या होता है, अन्वेषण क्या होता है, ये चीज़ें जब तक आप नहीं जानेंगे, उस वर्ड के बारे में नहीं समझेंगे तो कैसे कर पाएंगे। इसलिए मैं आपको उस वर्ड के बारे में भी बता रही हूँ, क्योंकि जब आप प्रैक्टिस करेंगे ना, हम लोग इसको सॉल्व करने के बाद, सारा डिटेल देखने के बाद, क्लास करने के बाद, जब हम लोग इससे रिलेटेड सारे क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे तो आपके पास जब ये आपने क्लास नहीं देखी होगी तो वो वर्ड जब आपके पास आएंगे तो आप नहीं समझ पाएंगे। तो आपको वर्ड जो है, वर्ड से रिलेटेड उसमें क्या कुछ है ये समझना आपको बेहद ज़रूरी है। इसीलिए सबसे पहले मैं आपको क्लास दे रही हूँ, उसके बाद जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पूछे गए हैं उनको खुद मैं सॉल्व करवाऊंगी और जो उससे रिलेटेड जितने क्वेश्चन बनेंगे सब कुछ हम लोग सॉल्व करेंगे। तो यहाँ पे आप लोग देख पा रहे होंगे adhigam sthanantaran के सिद्धांत के बारे में। यहाँ पे है फर्स्ट पे आप लोग देख पा रहे होंगे adhigam sthanantaran का समान अवयव का सिद्धांत, इसके बारे में इसके जो प्रतिपादक हैं, adhigam sthanantaran के समान अवयव के सिद्धांत के जो प्रतिपादक हैं वो कौन है, थॉर्नडाइक हैं। आप लोग ये याद रखिएगा। पहले और बाद के अधिगम में जहां तक समानता होगी वो जो है स्थानांतरण सिर्फ वहीं तक होता है। जैसे ABCD में आप देख पा रहे होंगे, ABCD में ABC है, तो यहाँ पे ABCDE आगे तक जा रहा है अगर, ठीक है, तो जहाँ तक समानता होगी, मान लीजिए ABC इसमें है तो इसमें ABCD को छोड़ देंगे, यहाँ तक जहाँ तक समानता है स्थानांतरण सिर्फ जो है वहीं तक होगा। जैसा कि आप ये एग्जाम्पल भी देख पा रहे होंगे, तो पहले और बाद के अधिगम में जहाँ तक समानता होगी स्थानांतरण सिर्फ जो है वहीं तक होगा। दूसरा जो आप लोग पॉइंट यहाँ पे देख पा रहे होंगे, adhigam sthanantaran का आरोपण का सिद्धांत देख पा रहे होंगे यहाँ पे, इसके जो प्रतिपादक हैं ये हैं कोहलर, इसको आप लोग याद रखिएगा। पहले और बाद के अधिगम में जितने तत्व समान होंगे आरोपण सिर्फ वहीं तक माना जाएगा। जैसे आपने देखा प्रयोग फर्स्ट में छड़ी है, प्रयोग सेकंड में छड़ी 2 है, तो इसमें आपने प्रयोग फर्स्ट में आपने सिर्फ छड़ी देखा और प्रयोग सेकंड में जो है छड़ी 2 है, तो 1 और 2, तो जहाँ तक होगा, जैसा कि पहले और बाद के अधिगम में जितने तत्व समान होंगे, जितने तत्व समान होंगे आरोपण सिर्फ वहीं तक होगा। तो कितने समान आपको दिख रहे होंगे, तो आरोपण जो है वहीं तक होगा। ये है adhigam sthanantaran का आरोपण का सिद्धांत, ठीक है, तो ये क्लियर हुआ आपका। अगला जो आप लोग देख पा रहे होंगे यहाँ पे adhigam sthanantaran का समानीकरण या उभयनिष्ठ तत्व का सिद्धांत, इसके प्रतिपादक हैं चार्ल्स जूड। चार्ल्स जूड यहाँ पे देख पा रहे होंगे, इसके जो प्रतिपादक हैं, पहले और बाद के अधिगम में जो तत्व उभयनिष्ठ हो रूपांतरण सिर्फ वहीं तक होगा, यानी पहले और बाद के अधिगम में जो कॉमन होता है वही इसका स्थानांतरण सिर्फ वहीं तक होता है। एक सूत्र पर आधारित जो है 10 सवाल यहाँ पे एग्जाम्पल में आप समझ सकते हैं। वहीं अगला जो है आप लोग देख पा रहे होंगे स्थानांतरण का जी तत्व का सिद्धांत, इसके प्रतिपादक जो है स्पीयरमैन है और ये जो है दोस्तों यूपी टेट में बहुत बार पूछा गया है। आगे जो है इससे रिलेटेड आप लोग देख पा रहे होंगे जी तत्व का सिद्धांत, यहाँ पे जन्मजात, सार्वभौमिक, मात्रा में अलग अलग, अर्जित है, प्रकार एवं मात्रा में अलग है, खास है, विशिष्ट है। इसमें आप देख पा रहे होंगे मात्रा में अलग अलग, जैसे तर्क शक्ति है, ग्रहण शक्ति है, इसमें कोई डॉक्टर है तो कोई वकील है, इस तरह की विशिष्टता आप लोग देख पा रहे होंगे। नोट में आप लोग देख पा रहे होंगे दोस्तों स्पीयरमैन के अनुसार जी कारक हमें सभी मानसिक कार्यों में सहायता करता है और इसीलिए सिर्फ जी कारक का ही स्थानांतरण होगा। एस कारक प्रत्येक व्यक्ति में समान नहीं है तो इसका स्थानांतरण नहीं होगा। तो यहाँ पे देख पा रहे होंगे स्थानांतरण जी तत्व का सिद्धांत, इसके प्रतिपादक जो है स्पीयरमैन है। दूसरा यहाँ पे देख पा रहे होंगे adhigam sthanantaran का सामान्यीकरण या उभयनिष्ठ तत्व का सिद्धांत, इसके प्रतिपादक जो है वो चार्ल्स जूड हैं। दूसरा जो है यहाँ पे देख पा रहे होंगे adhigam sthanantaran का आरोपण का सिद्धांत, इसके प्रतिपादक कोहलर हैं। और जो है adhigam sthanantaran का समान अवयव का सिद्धांत, इसके प्रतिपादक थॉर्नडाइक हैं। तो ये थी दोस्तों आज की क्लास और यहाँ पे ये चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट है सीटेट के लिए। डेविड आसपोल ने जो 4 प्रकार बताए हैं, रटंत, अधिगम, अभिग्रहण, सार्थक और अन्वेषण। वहीं जहाँ जहाँ टेट में पूछ सकता है, जहाँ पे सीटेट में पूछ सकता है, मैं आप सभी को डिटेल बताते ही जा रही हूँ। और दोस्तों ये सारी क्लासेज जैसे ही कंप्लीट होंगी और हर संडे को जो है हम लोग प्रीवियस ईयर क्वेश्चन में जो पूछे गए इन टॉपिकों से रिलेटेड क्वेश्चन उनको सॉल्व करेंगे। तो अभी तो है आपको जितनी पिछली क्लासेस हुई हैं, जिन अभ्यर्थियों ने नहीं देखी आप लोग देख सकते हैं। और बहुत से अभ्यर्थियों का कमेंट आ रहा था कि मैम क्लास नहीं मिल रहा है, तो दोस्तों क्लास जो है डेली जब जा रही है तो आपको कैसे आप अगर आप वीडियो पे जाएंगे तो या तो स्क्रॉल करके आपको नीचे जाना पड़ेगा, नहीं तो आप साइड में प्लेलिस्ट लिखा होगा, प्लेलिस्ट में आप जाएंगे, ऊपर ही एक फोल्डर होगा ctet cdp class के नाम से, वहाँ पे जब उसे आप ओपन करेंगे तो सारा क्लास सीरियल वाइज आपको मिल जाएगा, तो आप लोग वहाँ से देख सकते हैं। तो ये थी आज की क्लास। बाकी दोस्तों आपसे रिक्वेस्ट है इस क्लास को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में नई अपडेट के साथ, तब तक के लिए bye bye, take care, thank you.